Hello and welcome to Bitinning. साथ में मिलके शुरू करते हैं जिंदगी की दूसरी इनिंग। अमेरिका के अंदर तो बहुत ही अजीबो-गरीब हालात हो गए हैं। यूएस के अंदर जो डोनाल्ड ट्रंप है, उसने इतनी बड़ी स्टेटमेंट दे दी है bitcoin के लिए और crypto के लिए। आपको पूरा वीडियो देखना चाहिए। हमें ये पता है कि यूएस के अंदर इलेक्शंस होने वाले हैं, प्रेसिडेंट के इलेक्शंस होने वाले हैं और ये भी हमें पता है कि जो बाइडन है और जो डोनाल्ड ट्रंप है, उन दोनों के बीच में बहुत स्टिफ कंपटीशन है। डोनाल्ड ट्रंप जो है वो फॉर्मर प्रेसिडेंट थे, दोबारा से वो कोशिश कर रहे हैं यूएस में प्रेसिडेंट बनने की और कोई भी ऐसी चीज़ नहीं छोड़ रहे हैं, जो उनका बस चल रहा है। उनको लगता है कि अगर यहाँ पे ट्रू पोटेंशियल है तो वो उस चीज़ की बात कर रहे हैं। और उन्होंने जब वो प्रेसिडेंट थे पहले अमेरिका के, तो वो crypto को, bitcoin को बहुत बुरा भला कहते थे, काफ़ी सारी गालियाँ देते थे। और अब जो है वो पूरे pro bitcoin, pro crypto, pro crypto companies हो चुके हैं। उन्होंने अभी अपने एक, अगर मैं आपको ये दिखाऊं, मैंने ट्वीट किया है, मैं वीडियो तो नहीं चलाऊंगा, मैं इस वीडियो को पूरा आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। तो ये मेरे ट्विटर पे आप जाके, मैं लिंक भी डाल दूंगा, तो आप वो वीडियो देख सकते हो पूरा। तो मैं वीडियो एक्सप्लेन कर देता हूँ कि उन्होंने अपने वीडियो में बोला क्या। सबसे पहले तो उन्होंने अपने वीडियो में बोला कि जो कोई भी ऐसा लेजिस्लेटर या कोई भी ऐसा सेनेट में ऐसा मेंबर है, राइट, उसको यू नो जैसे वॉरेन एलिजाबेथ हैं, वो bitcoin के बहुत अगेंस्ट बोलती हैं। bitcoin के अगेंस्ट काफ़ी सारे यू नो पब्लिकली उनकी जो स्पीचेस हैं वो काफ़ी वायरल रहती हैं। तो उन्होंने ये बोला ट्रंप ने कि सबसे पहले तो वो इंश्योर इंश्योर करेंगे कि वॉरेन एलिजाबेथ और उनके जो गुंडे हैं, मतलब मैं हिंदी में बोल रहा हूँ, उनको मैं bitcoin से दूर रखूंगा, पहली चीज़। दूसरी चीज़, bitcoin को मैं जो सेल्फ कस्टडी है, यू नो उसको मैं इनकरेज करूंगा। मतलब bitcoin के उन्होंने बोला कि 50 मिलियन यूजर हैं और अगर वो सेल्फ कस्टडी करना चाहेंगे तो ये उनका राइट है। तो वो ये इंश्योर करेंगे कि bitcoin की जो सेल्फ कस्टडी वो इंश्योर करेंगे कि होके रहे, ठीक है। bitcoin की जो कंपनीज हैं या crypto कंपनीज हैं, मैं जब bitcoin बोल रहा हूँ तो आप bitcoin को और crypto को अलग-अलग मत समझिएगा। bitcoin की और crypto की जो कंपनीज हैं उनको भी यू नो वो फैसिलिटेट करेंगे। वो ये कह रहे हैं कि बहुत पोटेंशियल है इस इंडस्ट्री में और अगर इसमें पोटेंशियल है तो अमेरिका को फोर फ्रंट पे होना चाहिए, अमेरिका को आगे लीड करना चाहिए इस इंडस्ट्री के लिए। और वो ये इंश्योर करेंगे कि उनके टर्म के अंदर ये फ्लरिश हो ये सारी कंपनीज। और जो सबसे बड़ी बात उन्होंने बोली वो ये बोली कि जो ट्रंप है वो सिल्क रोड के जो क्रिएटर है रॉस अल्बर्ट, उनको जो है अगर वो इलेक्ट हो गए ट्रंप तो उनको वो जेल से रिहा करने की पूरी कोशिश करेंगे, क्योंकि वो काफी टाइम अपना बिता चुके हैं ऑलरेडी जेल में।
तो Ross Ulbricht के प्रति उनका प्रेम जग गया है, जो कि Silk Road जिन्होंने बनाया था, तो ये भी उन्होंने बात बोली। और जाते जाते उन्होंने जो सबसे बड़ी बात बोली कि उनके प्रेसिडेंट के जो काल में जो सेंट्रल बैंक digital currency को वो बनने नहीं देंगे, ना वो उसके हक में है, और इंश्योर करेंगे आगे भी अमेरिका का जो जो सेंट्रल बैंक digital currency जो है वो अमेरिकन के लिए और अमेरिकन सिटीजन्स के लिए अच्छी चीज़ नहीं है। वो प्राइवेसी को लेके काफ़ी चिंतित है अमेरिकन्स की, और उन्होंने बोला कि वो उसको अपने कार्यकाल में बनने नहीं देंगे। And he is completely ensured that he is, is absolutely against the central bank digital currencies. बहुत बड़ी statement है। आप समझ सकते हो कि इतने प्रेशर, क्योंकि देखिए दो सौ साठ मिलियन के करीब एडल्ट्स हैं अमेरिका में, और बाइडन को ये फिगर आउट हो गया कि यार अगर 50 मिलियन भी अगर लोग हैं you know crypto space में अमेरिका में, तो अगर मैं इनको लुभाता हूँ और मैं ऐसा स्टांस लेता हूँ, तो एक तरीके से समझो आप कि अडल्ट पॉपुलेशन का 50 मिलियन बेस बहुत होता है। और यही बात जो है वो बाइडन को भी कम्युनिकेट हो गई है कि ट्रंप उस पर प्ले कर रहा है, ट्रंप को उसका एडवांटेज मिलेगा, और बाइडन ने इसीलिए आनन फानन में गैरी गेंसलर को टाइट करते हुए ethereum का ईटीएफ अप्रूव करवा दिया। सोचिए कि इलेक्शंस जो हैं वो crypto कंपनीज के अराउंड हो रहे हैं। अब crypto चूज कर रहा है अमेरिका में प्रेसिडेंट, अब अभी crypto अमेरिका में चूज कर रहा है, बाकी देशों में भी अब इसके आप धीरे-धीरे प्रभाव देखने को मिलेंगे। वो इसलिए मिलेंगे, उसको मैं फिर से यहाँ पे एक स्क्रीन को शेयर कर देता हूँ। वो इसलिए मिलेंगे क्योंकि पूरी दुनिया में 426 मिलियन Bitcoin holders हैं और अक्टूबर तक ये 0.5 बिलियन हो जाएंगे, मतलब 500 मिलियन Bitcoin holders हो जाएंगे अक्टूबर 2024 तक, ठीक है। और इसका मतलब ये है कि अगर ये अक्टूबर 2024 तक हो जाएंगे तो ये अमेरिका की पॉपुलेशन से बड़े हो जाएंगे। अमेरिका की पॉपुलेशन से इस वक्त भी Bitcoin होल्डर्स जो है वो ज़्यादा हैं। अमेरिका की पॉपुलेशन अगर 336 मिलियन है तो bitcoin holders are four hundred and four hundred and twenty six million, सौ मिलियन जो है bitcoin के होल्डर्स ज़्यादा हैं। आप सोच सकते हो कि bitcoin कितनी तेज़ी से बढ़ रहा है, कितनी तेज़ी से उसकी अडॉप्शन हो रही है। और यही कारण है कि अमेरिका में चाहे वो ट्रंप हो चाहे बाइडन हो, उनको ये फिगर आउट हो गया कि यार हमें किसी तरीके से इस कम्युनिटी को लुभाना है। और आपने ethereum का ईटीएफ अप्रूव होते देखा, आगे फ्यूचर में भी और ईटीएफ आप अप्रूव होते हुए देखोगे। आपके हिसाब से you know India में भी यार शायद काश कि चाहे वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हों या जो अपोजिशन के लीडर चाहे राहुल गांधी हों, अगर किसी ने भी इलेक्शंस के दौरान crypto को लेके कोई क्लैरिटी नहीं दी और crypto को लेके कोई क्लियर स्टांस नहीं दिया, अगर क्लियर स्टांस दिया होता तो शायद यहाँ पे अंडर एस्टिमेट करा उन्होंने। यहाँ पे भी इंडिया के अंदर भी काफ़ी सारे लोग हैं जो crypto के अंदर डील करते हैं एंड अगर वो क्लैरिटी देते तो शायद इस कम्युनिटी को लुभाते। अब ये कम्युनिटी के ऊपर है कि वो you know उनको क्लैरिटी नहीं है तो ऑब्वियसली उनके लिए कोई crypto कम्युनिटी की इंडिया में कोई किसी तरीके की कोई प्रेफरेंस समझ नहीं आती। लेकिन अगर वो बात क्लैरिटी देते तो डेफिनेटली यहाँ पे भी इस तरह का एक अटेंशन ज़रूर वो गेन करते crypto कम्युनिटी की, ठीक है ना? crypto कम्युनिटी के जो कंसर्न्स हैं। उसके अलावा कुछ खबरें हैं, जल्दी से उनको भी चेक कर लेते हैं। Bitcoin ETF के पास पाँच लाख तिरसठ हज़ार bitcoin हो चुके हैं, जो नौ bitcoin की ETF कंपनीज हैं। यहाँ पे ये दिखाया है इस शीट में कि भाई हर ये रेड वाली लाइंस का मतलब है recession आया। अमेरिका में जब जब recession आया उसके बाद आप देख सकते हो कि जो मनी प्रिंटिंग है वो कैसे ग्रो करती है। यहाँ पे देखिए 1992 के आसपास आया तो मनी प्रिंटिंग ग्रो करी, फिर 2002 में आया तो मनी प्रिंटिंग उसके बाद फिर ऊपर गई स्टीपर। तो बेसिकली यहाँ बताया गया कि money printing has become steeper. 2008 financial crisis के बाद ये लाइन और स्टीपर हो गई और 2020 में जब आया recession तो ये और स्टीपर हो गई। तो हर recession के बाद जो डेट है यूएस डेट वो बहुत ज़्यादा बढ़ता है और स्टीप हो जाता है। इस लाइन का ये मतलब है, ठीक है। और यहाँ पे ये बताया गया कि भाई जो MicroStrategy 2020 से MicroStrategy ने 1127% का रिटर्न दिया 2020 से, जब से MicroStrategy ने bitcoin को के अंदर अपनी ट्रेजरी में इन्वेस्ट करने की सोची, तब से माइक्रो MicroStrategy एक हज़ार एक सौ सत्ताईस परसेंट, bitcoin पाँच सौ पंद्रह परसेंट, नैस्डैक छप्पन परसेंट, राइट। तो ये यहाँ पे रिटर्न दिया है। उसके बाद यहाँ पे एक बहुत पुराना bitcoin एड्रेस था जिसमें 2010 से वो एड्रेस था, एक माइनर का एड्रेस था, माइनर के पास bitcoin पड़े थे। 2010 के बाद उसने पहली बार ये bitcoin मूव करें। प्रोबेबली ये किसी you know जैसे बड़ी कंपनी या कोई फंड है या कोई इंडिविजुअल है, काफ़ी सारे एड्रेसेस पे ये डिस्ट्रीब्यूट हो गए। तो ये एक खबर है। उसके बाद you know यहाँ पे आप देख सकते हो कि पूरी दुनिया में ये तो आपके हो गए जो you know American का you know ETF companies हैं, और उसके अलावा जो पूरी दुनिया की जो ETF कंपनीज हैं, आप ये देख सकते हो कि ये जो ETF कंपनीज हैं इनके पास कितना bitcoin है और यहाँ कितना इनके पास एसेट अंडर मैनेजमेंट है। अगर हम पूरी दुनिया में bitcoin के ईटीएफ्स को देखें तो bitcoin के ईटीएफ्स के का जो एसेट अंडर मैनेजमेंट है वो 68 बिलियन यूएस डॉलर पहुंच चुका है और अमेरिका का ये 59 billion US dollar asset under management है। तो ये दिन प्रतिदिन बढ़ता ही चला जा रहा है।
ये मैंने आपके सामने कवर कर दिया और यहाँ पे मैंने आपको ये भी कवर कर दिया। फिर मैं आपको यहाँ पे ये दिखाना चाहता हूँ इस चार्ट के थ्रू, जहाँ पे ये चार्ट ये कहता है कि bitcoin gains 6 months after the halving, right. जो 6 महीने के बाद, जब हाविंग के 6 महीने के बाद bitcoin में के में बहुत ज़बरदस्त गेन्स आते हैं। और अगर आप देख सकते हो यहाँ पे 1 2 3, मतलब पहली के बाद 93%, दूसरी के बाद एटी वन, सो दूसरी के बाद 93%, फिर 181%, और इस बार भी अगर सेम रिपीट होता है तो bitcoin should cross one lakh forty thousand US dollar. तो ये है यहाँ पे ये, ये स्टेटमेंट। और उसके बाद यहाँ पे ये भी बोला गया है कि bitcoin has started well. अगर हम bitcoin की सेकंड बेस्ट स्टार्ट है आफ्टर हाल्विंग साइकिल, इसको अगर हम पिछली साइकिल से कंपेयर करें तो bitcoin is now 330% higher than its cycle. अगर आप यहाँ देखो ये सारी पुरानी जो हाल्विंग की साइकिल्स हैं और यहाँ पे bitcoin ये ब्लैक है, अगर आप देखो तो इसने शुरुआत अच्छी करी है एंड होपफुली ये कंटिन्यू रहेगा बिकॉज इंस्टीट्यूशनल डिमांड अपने पीक पे है। तो ऑल एंड ऑल ये थी Crypto Ki Taaza Khabar. उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आया होगा। पसंद आया होगा तो एक बार hit, hit like button hit करिएगा। चैनल में सिर्फ 700 लोग रह गए हैं सब्सक्राइब करने से, हम 50,000 सब्सक्राइबर पहुंच जाएंगे। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ एक बार चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेगा। मिलते हैं एक नई वीडियो में विद नए थॉट, विद नई news. Till then thank you very much.